हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ही होंगे और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन तो बहुत ज़ोरों शोरों से चल रही होगी, है ना? तो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के साथ साथ मैं आपको बताने के लिए आई हूँ कि आपको बायो के अंदर कौन सी ऐसी चीज़ करनी है जिससे आपके नंबर्स जो है और ज़्यादा बूस्ट हो, और वो चीज़ है इंपॉर्टेंट डायग्राम्स। अगर आपको इम्पोर्टेंस पता है डायग्राम्स की Biology के अंदर तो आप कभी डायग्राम्स बनाना नहीं छोड़ के आओगे। आपको अगर कोई भी कॉन्सेप्ट आता है, अगर आप उसके अंदर डायग्राम बना देते हो तो आपका वो पूरा कॉन्सेप्ट जो है बहुत अच्छे से क्लियर हो जाता है, है ना? तो एग्जामिनर को पता चल जाता है कि आपको कॉन्सेप्ट पता है। तो इसीलिए हमारा जो मेन फोकस होता है Biology के अंदर इस यही होता है कि हमको डायग्राम्स बनाने हैं बहुत ब्यूटीफुली। ज़रूरी नहीं आप आर्ट के स्टूडेंट नहीं हो कि आप ब्यूटीफुल से डायग्राम बनाओ, बस आपको ये करना है कि आपको डायग्राम इतनी नीटली बनाना है कि एग्जामिनर को समझ में आ जाए कि आप क्या बनाना चाहते हो, है ना? और ब्यूटीफुल तरीके से उसकी लेबलिंग करनी है। लेबलिंग इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगर आपने कुछ भी बना दिया और आपने लेबलिंग गलत कर दी तो पूरा डायग्राम खराब हो जाएगा। तो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होनी चाहिए? लेबलिंग होनी चाहिए। तो मैं आपको एक कुछ इंपॉर्टेंट डायग्राम्स बताऊंगी जो कि आपके Term 2 के अंदर मोस्ट प्रोबेबल चांसेस हैं कि वो डेफिनेटली आएंगे ही आएंगे। बहुत ज़्यादा चांसेस आने के लिए तो डायग्राम बनाने की प्रैक्टिस तो बायो के अंदर मस्ट है, है ना? तो इसीलिए अब मैं आपको जो आगे बताने वाली हूँ वो है फर्स्ट जो डायग्राम है वो है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम आपको पता ही होगा, रिप्रोडक्टिव सिस्टम से जैसे कि मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो के अंदर कि आपके 6 टॉपिक्स आने हैं, उसके अंदर ह्यूमन रिप्रोडक्शन भी मैंने आपको एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बताया था जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और सैम्पल पेपर्स में बहुत ज़्यादा पूछा गया है। तो जो इंपॉर्टेंट है उसी में से यही है कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम वाला जो डायग्राम है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। इवन डायरेक्टली इसको बोल दिया जाता है ड्रॉ द डायग्राम। तो आपको मेजरली देखना क्या है इसके अंदर कि आप जो है डायग्राम जो है प्रॉपर वे में बनाओ, ठीक है? डायग्राम प्रॉपर वे में बनाओ। इवन इसके अंदर इस बात का भी ध्यान रखो कि ये आपने जो लेबलिंग करी है वो मस्ट होनी चाहिए। ओवरी, ओवरी की जगह ही मेंशन, मेंशन करनी है, यूट्रस, सर्विक्स, वेजिना, ठीक है ना? आप जो मेंशन कर रहे हो लेबलिंग उसका बहुत अच्छे से ध्यान देना है, स्पेलिंग बहुत अच्छे से लिखनी है, बहुत नीटली आपको डायग्राम बनाना है, ठीक है? तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का जो डायग्राम है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इवन ये आपके अगर, अ, इनडायरेक्टली आपसे पूछा जाता है फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है, तो आप ये डायग्राम बना के यहाँ पे शो कर सकते हो कि फर्टिलाइजेशन यहाँ पर होता है। कहाँ पे होता है फर्टिलाइजेशन? फैलोपियन ट्यूब में होता है। तो आप बहुत ईजिली मेंशन कर सकते हो ये चीज़। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि डायग्राम अगर आपने बना लिए और आपके पास कोई भी क्वेश्चन आ गया फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, अगर आपने डायग्राम बना के उसमें शो कर दिया जो वो पूछना चाहता है एग्जामिनर, तो आपको फुल नंबर ही मिल गए, ठीक है? तो आपका पहला इंपॉर्टेंट जो फीम-, डायग्राम हुआ वो कौन सा हुआ है? फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, ठीक है? फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। अगर हम इसके बाद बात करें दूसरे डायग्राम की, तो दूसरा डायग्राम है लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर। ये किस-, कौन सा टॉपिक है? ये टॉपिक है Sexual reproduction in flowering plant. तो फ्ला-, जो, अ, फ्लावर्स होते हैं, फूल होते हैं, उनका रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है, किस तरीके से उनके अंदर क्या बोलते हैं पोलन ग्रेन्स ट्रांसफ़र होते हैं, ओवरी में जाते हैं, वहाँ पे जाइगोट बनाते हैं, उन्हीं सब के बारे में है। लेकिन अगर हम इसका भी डायग्राम बना देते हैं, अगर आपसे बोल दिया गया कि आप flower, uh, sexual, what is sexual reproduction in flowering plant explain, तो आप इसका बहुत ईजिली ये डायग्राम बना सकते हो, जिसमें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंटली दो चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है। देखो बच्चों, बच्चों देखो, अ, जो दो इंपॉर्टेंट चीज़ों का आपको ध्यान रखना है वो है स्टेमन, जो कि आपको दिखाना है कि एंथर जिसमें पोलन ग्रेन्स होते हैं, जो कि फ्लावर का येलो पार्ट होता है। आपने देखा होगा, आपने कभी फ्लावर्स को हाथ लगाए होंगे तो येलो येलो पाउडर हमारे हाथ में लग जाता है, वो येलो पाउडर क्या होता है, एंथर, जिसमें क्या होता है, पोलन ग्रेन्स होते हैं, ठीक है। उसके अलावा दूसरा जो होता है वो है पिस्टल। पिस्टल क्या है, बेसिकली थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। जो नीचे वाला पार्ट है बल्बी एरिया है, उसे बोलते हैं ओवरी। जो स्टीमन का एरिया है उसे बोलते हैं स्टाइल, जो लंबा एरिया है, और जो ऊपर है वो है स्टिग्मा, जहाँ पे जो है पोलन ग्रेन आके अटैच हो जाता है, जहाँ पे आके पोलन ग्रेन अटैच। तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको पूछी जाएंगी वो यही है कि पिस्टल कहाँ पे होता है और स्टेमन कहाँ पे होता है। अगर आपने ये बता दिया तो आपका ये वाला क्वेश्चन जो है बहुत ईजिली आपको नंबर मिल जाएंगे। इसके बाद ये आपका सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम है, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर। जो इसके बाद थर्ड डायग्राम है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है pollen germination in flower stigma. Pollen germination, अब तक तो आपने यही पढ़ा था कि पोलन किस तरीके से आके अटैच्ड होता है, बट इसके बाद का प्रोसेस क्या होता है, किस तरीके से जर्मी क्या बोलते हैं वो आके उस पर अटैच्ड होता है, और वो किस तरीके से पोलन ट्यूब के ज़रिए वो पोलन ट्यूब के जरिए वो ओवरी के अंदर जाता है, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये आप इजीली इस डायग्राम से शो कर सकते हो, है ना। तो आपसे अगर जर्मिनेशन के ऊपर आएगा तो आप तब भी ये डायग्राम बना सकते हो, डिफरेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे तब भी ये डायग्राम बना सकते हो। अगर आपसे पूरा ही टॉपिक पूछ लिया जाए what is sexual reproduction in flowering plant, तो अगर आप दोनों डायग्राम्स बना दोगे तो आपके फुल नंबर है, है ना, ठीक है। बस ध्यान रखना कि आपको ये ज़रूर मेंशन करना है कि पोलन ग्रेन आके कहाँ पे अटैच हो रहा है, वो कैसे, अ, पोलन ट्यूब के जरिए वो ओवरी में जा रहा है, ठीक है। इस बात का बहुत ध्यान रखना है, ठीक है बच्चों। इसके बाद जो आपका अगला होगा, डायग्राम्स के अलावा भी देखो बेटा, इसके अलावा भी आपके जो बा-, चैप्टर्स हैं उसके अंदर तीन चार टाइप की लॉज आ रही हैं, है ना, आ रही है ना। कौन कौन सी वो हैं जो फ्लो चार्ट्स के जरिए आप बता सकते हो, जो आपके मेजर फ्लो चार्ट्स हैं, जो आपके मेजर फ्लो चार्ट्स हैं, अगर हम उनकी बात करें, पहले मैं एक बार कलर चेंज कर लेती हूँ। जो मेजर फ्लो चार्ट्स हैं अगर हम उनकी बात करेंगे तो आपने देखा होगा, आपने देखा होगा कि, अ, एक, अ, अ, हिरार्की होती है कि पहले प्रोड्यूसर्स फिर कंज्यूमर्स, तो अपर लेवल कंज्यूमर। अगर हमारे पास आ जाए कि, अ, फूड चेन का डायग्राम बना के दिखाओ, फूड चेन बना के दिखाओ, तो हम उसमें कैसे दिखा सकते हैं फूड चेन कि प्रोड्यूसर्स क्या होते हैं, है ना, उसके बाद प्राइमरी कंज्यूमर्स, ठीक है बेटा। इसी के बाद इसी को हम आगे बढ़ाते रहेंगे तो हम अपने टॉप लेवल कंज्यूमर्स भी दिखा सकते हैं, है ना। तो इस तरीके से हम कोई भी किसी भी इकोसिस्टम का चेन जो है इस्टेब्लिश कर सकते हैं। अगर आपने ये डायग्राम बना दिया तो, अ, एग्जामिनर को पता चल जाएगा कि आपको फूड चेन आती है, ठीक है। इसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट, अ, फ्लो चार्ट, जैसे सेक्स डिटर्मिनेशन वाला, अगर सेक्स डिटर्मिनेशन की हम बात करेंगे तो जैसे हम एक्स और वाई होता है, ठीक है ना, मेल के अंदर अगर वो एक्स के फीमेल के साथ आ जाएगा तो क्या बनाता है वो, अगर एक्स एक्स बनते हैं तो फीमेल बन जाती है और एक्स वाई बन जाता है तो क्या बन जाती है, मेल बन जाता है, है ना। तो अगर आपसे सेक्स डिटर्मिनेशन के ऊपर कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किसके ऊपर सेक्स डिटर्मिनेशन मेंशन करता है, मेल्स के, मेल्स के, मेल्स पे करता है या फीमेल्स पे करता है, वो आप बहुत ईजिली इस डायग्राम के थ्रू एक्सप्लेन कर सकते हो। इसके अलावा जो आप अलग से कर सकते हो, एक जैसे मेंडल लॉ का एग्जाम्पल है, उसके अंदर एफ एन, अ, प्रोजनी दिखानी है, जिस तरीके से टॉल प्लांट का स्मॉल प्लांट से क्रॉस करवा के हम देख सकते हैं कि कौन एफ वन प्रोजनी के अंदर कितने फ्लावर्स बने, वो सारे क्या बने, T two, it means all tall, सारे प्लांट्स कैसे बने, टॉल। तो इसी तरीके से अगर आपने फ्लो चार्ट बना दिया तो आपके एग्जामिनर को पता चल जाएगा कि आपको क्वेश्चन आता है और फ्लो चार्ट से ही आपका आधा क्वेश्चन के नंबर जो है आपको मिल जाएंगे, है ना। तो यही बात मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंटली बनाने आई, बताने आई थी कि डायग्राम्स की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है Biology में और आपको वो चीज़ समझनी पड़ेगी। और इसके लिए आपको सारे डायग्राम्स को बहुत ब्यूटीफुली बनाने की ज़रूरत नहीं, बस इसलिए बना दो कि सामने वाले को समझ में आ जाए और उनको, बट लेबलिंग बहुत अच्छे से होनी चाहिए, बहुत करेक्ट होनी चाहिए। अगर आपकी लेबलिंग करेक्ट होगी तो बहुत ईजिली आपको नंबर मिल जाएंगे, ठीक है बच्चा लोग। चलो मेरा आज का सेशन सिर्फ इसीलिए था, thank you thank you thank you ये, अ, सेशन देखने के लिए। और प्लीज़ हमारे हर सेशन को देखते रहिए और हमारे जो डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel है उसमें भी ऐड हो जाइए और आके आपको उसमें सारे नोटिफिकेशंस भी मिलेंगे, आगे जितने भी हमारी क्लासेस होने वाली हैं आपको पीडीएफ्स भी मिलेंगे, पीवाईक्यूज भी मिलेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलेंगे, ठीक है बच्चा लोग। तो जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और हमारी सारी वीडियोस देखें ताकि आपकी 10th जो है बहुत अच्छे से पास हो जाए। Okay, bye bye.